जय हिंद बच्चों welcome to my English class. आज हम इंग्लिश के सेकंड चैप्टर का क्वेश्चन फिफ्थ करेंगे और ये क्वेश्चन क्या है? Identify this goods good habits write them in the blanks given below. यहाँ आपको कुछ पिक्चर्स दिए हुए हैं, चार पिक्चर्स दिए हुए हैं और उसके आगे आपको एक डैश दिया हुआ है, ठीक है। इन गुड हैबिट्स को पिक्चर में देखकर पहचानना है और उस डैश में आपको फिल करना है कि ये कौन से गुड हैबिट्स हैं, ठीक है। तो आप देखिए फर्स्ट फर्स्ट पिक्चर में क्या है, एक बच्चा है वो क्या कर रहा है, अपने दांतों को, अपने टिथ को ब्रश कर रहा है। तो ये कौन सी हैबिट है, ब्रश डेली। तो यहाँ आप लिखेंगे ब्रश डेली इसके आगे। नेक्स्ट पिक्चर में एक बच्चा क्या कर रहा है, नहा रहा है, है ना। तो क्या कर रहा है, उसके आगे हम क्या लिखेंगे, बाथ डेली। डेली हमें नहाना चाहिए, नहा रहा है ना बच्चा, तो ये कौन सी हैबिट है, गुड हैबिट कि बाथ डेली। नेक्स्ट पिक्चर में देखिए क्या कर रहे हैं दो बच्चे, प्रेयर कर रहे हैं, पूजा कर रहे हैं भगवान से। तो ये हमें क्या है, अगली गुड गुड हैबिट क्या है, हमें क्या है, भगवान से रोज़ प्रार्थना करनी चाहिए, पूजा करनी चाहिए। तो इसके आगे लिखेंगे प्रे द गॉड. नेक्स्ट क्या है, काव है। तो पोएम में, इस चैप्टर में हमने क्या पढ़ा था कि काव की हमें पूजा करनी चाहिए, सेवा करनी चाहिए, है ना, इज्जत करनी चाहिए, सम्मान देना चाहिए। तो इसके आगे हम क्या फिल करेंगे, सर्व द काव. आगे हम आपके इस चैप्टर में last एक्टिविटी करते हैं। last ये क्या है क्वेश्चन, हेल्प योर, ये आपको यहाँ पे टेन फिलअप दिए हुए हैं और यहाँ पे आपको थिंग्स के नेम लिखने हैं, किन चीज़ों के नेम लिखने हैं जो काउ मिल्क से बने हैं, ठीक है, जो काउ के, गाय के दूध से बने चीज़ों के नाम लिखने हैं, ठीक है, कि कौन कौन सी चीज़ें जो होती है गाय के दूध से बनती है। तो चलिए यहाँ पे आपको मैंने फिल अप कर दिया है, ध्यान से करेंगे। पहला क्या है, बटर, चीज़, पनीर, क्रीम, छाछ, कर्ड, आइसक्रीम, घी, खोया, बर्फ़ी, लस्सी, ये सारी चीज़ें क्या होती है, दूध से बनती है, दूध से बनी चीज़ें हैं ये। तो इसे आप ये बुक में फिल करेंगे, ठीक है, इस तरह से फिल करेंगे सुंदर सुंदर राइटिंग में, और बुक गंदी नहीं करनी है, साफ साफ करना है। ओके, तो जय हिंद बच्चों।